हेलो फ्रेंस आज की वीडियो में हम जानेगे कि आप लोग फंड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे हम लोग उसे यूज कर सकते हैं तो आप लोगों को मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग किस तरह से फंड को डाउनलोड करके यूज कर सकते हो तो आप लोगों क तो गाइस आप लोगों को फंड डाउनलोड करने के लिए एक ब्राउजर ओपन कर लेना है सिंपली गाइस मैं यहाँ पर क्रॉम ब्राउजर ओपन कर लेता हूँ आप लोग किसी भी ब्राउजर को ओपन कर सकते हो में यहां पर Chrome browser को open कर लेता हूं और इसके ब Teraz करना है the fun तो मैं यहां पर search कर रहा हूं उसे यहां आप लोगों को search करना यह तो किस और आप लोगों को साङ्ज करना है तो आप लोग 은से पर लिख कर आ गया दर मिनले आगया है और इसके वाल लोगों को यहां पर desktop site लगा लेना है मेरा यहां पर लगा हुआ है अगर नहीं लगा है आपके फून में तो इसे लगा लेना है तो आप लोगों का भी दे सकते हम फैंसी है और यहां पर आप लोगों को यहां पर बहुत सारे फंड लुछ करते интерес को तो आप लोगों को इस। तरह से जूंके लेना है और यहां-पर आप लोगों को इतनी केटागरी के फंड देखने को मिलाते हैं तो आप लोग जिस तरह के फंड डाउनलोड करना चाहते हो तो कर सकते हो जैसे कि मैं इस पर किलिक करके मैं इस तरह के यहाँ पर फंड दिखा देता हूँ तो गैसे यहाँ पर आप लोग दे सकते हैं हमने दूसरा open कर लिया है और यहाँ पर यह इस तरह के fund है तो आप लोग जिस तरह के download करना है कर सकते हो कैसे करना है तो आप लोगों को मैं दिखाने के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है अकीरतों आप लोगों को इसे इस तरह से जूम कर लेना है और यहां पर आप लोगों को अपनी फाइल में जाना है मेरे फून को बेक कर दिया है इसके बाद आप लोगों को फाइल में जाना है मेरे फून को बेक कर दिया है इसके बाद आप लोगों को यहां पर सर्च करना है जो हमारा fund का नाम था तो मैं यहाँ पर fund का नाम सार्च कर लेता हूँ तो काई से यहाँ पर आप लोग देश सकते हो यहाँ पर यह fund आ चुका है तो आप लोगों को इस पर press करना है तो इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर more पर click करना है और यहाँ पर आप लोगों को document file कर देना है और इसके बाद आप लोगों को start to docupress पर click कर देना है इसके बाद आप लोगों को यहाँ से bake हो जाना है और आप लोगों को उसे apps में जाना है जिसमें आप लोग fund लगाना चाहते हो तो मैं simply guide आप लोगों को दिखाने के लिए यहाँ पर pixel lab open कर लेता हूँ आप लोगों को जिस apps में लगाना है उसे आप लोगों को open कर लेना है मैंने इसे open कर लिया है इसके बाद आप लोग यहाँ पर दे सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है तो मैं इस पर click कर देता हूँ इसके बाद इस तरह पाजाते हैं और यहाँ पर लिखा हुआ है fund तो आप लोगों को इस पर click करना है और इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है my fund तो आप लोगों को इस पर जाना है और आप लोगों को यहाँ पर फाइल दिख रही है तो आप लोगों को फाइल पर क्लिक कर देना है यहाँ पर पिलस का छोटा था आइकन है इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर अपना फंट दोन लेना है जो हम लोगों ने भी डाउनलोड किया था तो मैं अपना फंड ढून लेता हूँ तो गाइसे यहाँ पर आप लोग दे सकते हूँ यहाँ पर हमारा फंड आ चुका है तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ इसके बाद हम लोग एड डायरेक्टरी पर क्लिक कर देते हैं और यहां पर आप लोग दे सकते हैं, हमारे यहां पर aid हो गया है, तो आप लोग इसे यूज़ कर सकते हो, कैसे करना है, इस पर आप लोगों को किलिक करना है, तो इसे यहां पर आप लोगों को किलिक करना है, तो इसे यहां पर आप लोगों को किलिक करना है, तो इसे यहां प आप लोगों को जो लिखना है वो लिख सकते हो मैं अपना नाम लिख लेता हूं तो गाइस मैंने यहाँ पर अपना नाम लिख दिया वोके कर देते हैं तो गाइस आप लोग दे सकते हैं यहाँ पर यह फंड काम कर रहा है तो इस तरह से आप लोग किसी भी फंड को डाउनलो झाल झाल